हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं income tax. Income tax के अंदर हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो है income from salaries. Income from salary का आज का पार्ट नंबर फिफ्थ है, यानी कि लेक्चर नंबर फिफ्थ है। जो लेक्चर नंबर फोर्थ आया था, इसका पार्ट नंबर फोर्थ आया था, उसके अंदर हमने allowances स्टार्ट किए थे, जिसको हिंदी में भत्ते बोलते हैं। और मैंने आपको बताया था कि ये allowances तीन टाइप के होते हैं, फुली टैक्सेबल, एक पार्शली टैक्सेबल allowance और एक होते हैं फुली exempt allowance. ओके, तो इसके अंदर हमने ये कर लिए थे। फुली टैक्सेबल allowance कौन कौन से होते हैं वो मैंने आपको बताए थे, ये ट्वेल्व होते हैं और ये तीन बताए थे मैंने आपको फुली exempt allowance. और मैंने बोला था कि नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम partly taxable allowance को करेंगे, तो आज के लेक्चर के अंदर हम इसी को करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं इसको हटा देता हूं और डिटेल में हम कर लेते हैं। ऐसे कौन कौन से allowances हैं जो पार्टली क्या है टैक्सेबल और पार्टली क्या है एग्जम्प्ट, मतलब आंशिक रूप से करमुक्त और आंशिक रूप से कर योग्य। ठीक, तो ये कौन कौन से होते हैं और उसके बाद में हम धीरे धीरे इन चीज़ों को समझेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। तो पार्शली टैक्सेबल एंड exempt, यानी कि आंशिक या आधे, आंशिक रूप से कर योग्य एंड तथा आंशिक से कर मुक्त। ओके, इसके अंदर सबसे फर्स्ट जो मैं आपको करा रहा हूं वो है, है कितने टोटल अभी आज ही करा देंगे इस लेक्चर के अंदर, वो है house rent allowance. House rent allowance, आपसे विनती है इसको इंग्लिश में याद रखें, ज़्यादा सही रहेगा। मकान किराया भत्ता बोलते हैं वैसे हिंदी में, बट house rent allowance और शॉर्ट में याद रखें आप HRA. अब ये होता क्या है, कोई एम्प्लॉय है, कर्मचारी है और उसका बॉस यानी कि उसका जो एम्प्लॉयर है वो उसको इसलिए पैसा दे रहा है ताकि वो एम्प्लॉय एक मकान लेके किराए पर रह सके। House rent allowance, क्योंकि हर किसी के पास में अपना मकान होता नहीं है किसी भी वजह से, या फिर होता भी तो है जहां जॉब कर रहा वहां नहीं होता है, तो उसे रेंट रह के ही रहना पड़ेगा ना। तो वो रेंट के लिए एक allowance दिया जा रहा है ताकि वो अपना घर का रेंट पे कर सके कर्मचारी एम्प्लॉय, उसको बोलते हैं house rent allowance. अब house rent allowance जितना भी दिया जा रहा है उसमें कुछ टैक्सेबल होता है और कुछ एग्जम्प्ट होता है। तो कितना टैक्सेबल कितना एग्जम्प्ट हम वो कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले ए पॉइंट आपको ले लेना है एक्चुअल HRA, यानी कि वास्तव में कितना house rent allowance मिल रहा है वो ले लीजिए। ओके, बी पॉइंट में आपको लेना है एक्चुअल house rent allowance, यानी कि वास्तविक भत्ता, किराया भत्ता, और फिर आपको लेना है rent paid, sorry rent paid, resident C number पे आएगा, rent paid minus ten percent of salary. अब देखो मान लेते हैं इसने एक्चुअल HRA इसको मिला दस हजार, ठीक है, हर महीने इसको कितने मिलते हैं, दस हजार रुपये मिलते हैं एक्चुअल HRA के रेंट के, ठीक। और इसने जो रेंट पे किया साल के, जो भी समझ लो आप, मान लेते हैं इसने रेंट पे किया जो एक लाख रुपए पूरे साल का ही चलते हैं, वन ईयर के वन लाख रुपीज इसको house rent allowance के एम्प्लॉयर देता है, ओके। रेंट पे इसने किया वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, है ना, क्योंकि हो सकता है रेंट इसका बारह हजार रुपये कुछ हो या, है ना, लेकिन रेंट एक्चुअल में रेंट जो है इसने कितना पिया पे किया एक लाख बीस हजार, उसमें से इसको रेंट allowance कितना मिल गया एक लाख रुपए पूरे साल का। इसमें से माइनस कर दीजिए टेन परसेंट ऑफ सैलरी। अब इसका मतलब हमको सैलरी की कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, फिर उसका टेन परसेंट करना पड़ेगा। तो सैलरी कैसे निकालेंगे, तो सैलरी का है फॉर्मूला, बेसिक पे ले लीजिए आप, बेसिक पे क्या होता है मैंने बताया था आपको, प्लस सी डी ए और सी डी पी। अब ये डी ए और डी पी क्या है, डियरनेस allowance जो फुली टैक्सेबल होता है ना, पूर्णतया कर योग्य होता है, जिसको महंगाई भत्ता बोलते हैं, डियरनेस allowance. डीपी मतलब डीएनएस पे, सी का मतलब यहाँ पर सेवा शर्तों के अनुसार, मतलब जो एग्रीमेंट बनाया है उसमें लिखा हुआ है कि आपको महंगाई भत्ता या महंगाई पे आपको मिलेगा, महंगाई पे, डीएनएस पे भी बोलते हैं इसको, या डीएनएस allowance भी बोलते हैं। प्लस आपको कमीशन लेना है अगर इसको क्या कोई दिया जा रहा तो, लेकिन कमीशन कैसा होना चाहिए, परसेंटेज में होना चाहिए। तीन हज़ार कमीशन मिला, चार हज़ार कमीशन मिला, ऐसा नहीं टेन परसेंट मिलेगा या पाँच परसेंट मिलेगा, तो परसेंटेज वाला कमीशन होना चाहिए। इन सबको कैलकुलेट कर लीजिए। फिर आपका यहाँ पर टेन परसेंट ऑफ सैलरी क्या कर दीजिए, लेस। तो मान लेते हैं इसका बेसिक पे जो है, आ, मान लेते हैं बेसिक पे है इसका चार लाख रुपए और डी एंड डी पी मान लेते हैं अस्सी हज़ार रुपये, और इसका कमीशन परसेंटेज कैलकुलेट करके निकल गया बीस हज़ार रुपये, तो ये कितना हो गया टोटल पाँच लाख रुपए, ठीक है। तो ten percent of salary, salary आ गई फाइव लाख, ये सारा डेटा आपको क्वेश्चन में दे रखा होगा, तो फाइव लाख का टेन परसेंट कर दीजिए तो कितना आ जाएगा पचास हज़ार, तो सीधा मैं लिख देता हूँ पचास हज़ार सैलरी का टेन परसेंट, ओके। तो ये कितना एक्चुअल एच आर ए वो तो वन लाख ही है, ये rent paid minus ten percent of salary किया तो कितना आ गया वन ट्वेंटी माइनस फिफ्टी कितना हो गया सत्तर।
Okay, C number, C number में क्या करना है आपको, जो सैलरी है उसका, अ, हिस्सा करना है, आ, फिफ्टी परसेंट और फोर्टी परसेंट, लेकिन वो डिपेंड करता है आप रेजिडेंट कहाँ के हैं, निवासी कहाँ के हैं। निवासी कहाँ के हैं मतलब मैं बताता हूँ आपको। अगर आप मेट्रो सिटी के रहने वाले हैं तो आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ सैलरी करना है, और अगर आप मेट्रो सिटी के नहीं रहने वाले हैं तो आपको फोर्टी परसेंट ऑफ सैलरी करना है। आइए समझाता हूँ क्या। अगर आप डी सी के एम के रेजिडेंट हैं तो fifty percent of salary, fifty percent of salary, जब आप रहने वाले हो डी सी के एम तो फिफ्टी परसेंट ऑफ सैलरी करना है। अगर आप नॉन डी सी के एम है, डी सी के एम, अब डी सी के एम क्या होता है मैं बताता हूं अभी आपको, फोर्टी परसेंट ऑफ सैलरी करना है। डी सी के एम मतलब दिल्ली, डी मतलब दिल्ली, सी मतलब चेन्नई, के मतलब कोलकाता और एम मतलब मुंबई। तो ये हो गया डी सी के एम। तो आप दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता या मुंबई में, मुंबई में रहने वाले हैं तो आपको सैलरी का कितना करना है, फिफ्टी परसेंट। लेकिन आप यहाँ जॉब नहीं करते हैं, आप जॉब कहीं इन चार सिटी के अलावा पूरे इंडिया में कहीं जॉब करते हैं और किसी सिटी में, तो फोर्टी परसेंट ऑफ सैलरी। मान लेते हैं हम दिल्ली में जॉब कर रहे हैं तो मैं कर लेता हूँ fifty percent of salary. Salary ये रही फाइव लाख, अब फाइव लाख का फिफ्टी परसेंट कितना हो जाएगा, दो लाख पचास हजार आ गया। ओके, अब आपको क्या करना है, अच्छा अभी मेन हम क्या कर रहे थे, कितना टैक्सेबल है, कितना, आ, जो है कर मुक्त है, तो मेन तो हमें वही दिखाना है कि कितना टैक्स लगाना है, कितना एग्जाम्प्ट करना है। तो टोटल मिला कितना था, रेंट, हाउस रेंट allowance कितना मिला था, एक लाख, ये ध्यान रखना। ओके, आपको क्या करना है, ए बी सी तीनों से ये अमाउंट निकल के आ गया, इन तीनों में से जो कम हो, तो which ever is, which ever is lower, जो इन सब में कम होगा वो क्या होगा, एग्जम्प्ट। एग्जम्प्ट मतलब वो कर योग्य नहीं होगा। ओके, तो इन सब में देखो, इन सब में कम क्या है, एक लाख सत्तर हजार या ढाई लाख, सत्तर हजार रुपए, तो सत्तर हजार रुपए क्या हो जाएगा, एग्जम्प्ट। तो अब टैक्सेबल कितना होगा आप बता दीजिए, टैक्सेबल कितना हो जाएगा, टोटल मिला कितना था, एक लाख, ये रहा देखो हाउस रेंट allowance, उसमें से एग्जम्प्ट कितना हो गया, सेवेंटी थाउजेंड, तो टैक्सेबल कितना हो जाएगा, तीस हजार। यानी कि आपका तीस हजार का जो रेंट allowance है वो टैक्सेबल होगा और उसको जाके आपको सैलरी के अंदर ऐड करना है, सत्तर हजार का आपका एग्जम्प्ट हो गया। तो ये फॉर्मूलेज याद रखना, इन तीनों को पुटअप करना है, इनमें जो कम, इन तीनों में से जो कम अमाउंट होगा वो एग्जम्प्ट हो जाएगा और फिर जितना मिला है उसमें से एग्जम्प्ट लेस कर दीजिए तो आपका टैक्सेबल निकल के आ जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है हाउस रेंट allowance, क्योंकि इसके ऊपर सेपरेट क्वेश्चन आता है। ओके, ठीक है, तो आपको नोट करना है या स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले लीजिए इसका। ठीक है, प्रैक्टिस के लिए आपकी जो भी बुक होगी उसमें आपको खूब सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे, वो आप सेल्फ कर सकते हैं। हाँ, हमसे करना चाहते हैं तो हमारी ऐप डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पर लाइव बैच स्टार्ट हो गया है इनकम टैक्स का। ठीक है, उसको आप कर सकते हैं, लाइव बैच ज्वाइन कर सकते हैं, बट वो फ्री नहीं है, वहाँ पर फी आपको पे करनी पड़ेगी, यानी कि सब्सक्रिप्शन आपको लेना पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट आता है आपका एंटरटेनमेंट allowance. फर्स्ट हो गया HRA, सेकंड है एंटरटेनमेंट allowance, यानी कि मनोरंजन भत्ता। अब ये भी पार्टली टैक्सेबल और पार्टली एग्जेम्प्ट होता है, बट इसमें डिपेंड करता है कि जो एंटरटेनमेंट allowance है वो कौन से एम्प्लॉय को मिल रहा है। दो तरह के एम्प्लॉय हो सकते हैं, एक तो होते हैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय, ठीक है, और एक हो गए नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय, यानी कि प्राइवेट एम्प्लॉय। ठीक है, सरकारी कर्मचारी यहाँ और ये गैर सरकारी कर्मचारी। अगर सरकारी कर्मचारी हैं यानी कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो उसमें कितना एग्जम्प्ट और कितना टैक्सेबल, उसके कुछ रूल्स हैं। इसमें आपको लेना है सबसे पहले एक्चुअल रिसिप्ट, मतलब आपको एक्चुअल में एंटरटेनमेंट का कितना allowance मिला है ना, एंटरटेनमेंट मनोरंजन करने के लिए भी कुछ पैसे दे देता है बॉस, तो वो एक्चुअल रिसिप्ट कितनी है अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो। Second, one fifth of basic salary, one fifth of, देखो बेटा बेसिक सैलरी बोला है, सैलरी नहीं बोला है, बेसिक सैलरी। जैसे हमारे पिछले क्वेश्चन में चार लाख थी बेसिक सैलरी, तो बेसिक सैलरी का वन फिफ्थ करना है। और थर्ड नंबर आपको करना है, बता देता हूं आपको, मैक्सिमम फाइव थाउजेंड रुपीज। इन तीनों में से जो कम, which ever is less, वो क्या हो जाएगा, एग्जम्प्ट, और बाकी का क्या हो जाएगा, taxable. Okay, non government employee है, गैर सरकारी कर्मचारी है तो फुली टैक्सेबल, पूर्णतः कर योग्य। ये हो गया आपका एंटरटेनमेंट allowance. ठीक है, तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट लिख सकते हैं, पॉज करके इसको लिख भी सकते हैं। मैं इसको आगे फिर हटा देता हूँ, डस्टर कहाँ रख दिया मैंने, हाँ। फिर हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एंटरटेनमेंट allowance के बाद में फिर इसमें आता है थर्ड, नेक्स्ट जो आता है वो आता है एजुकेशन allowance. क्या आता है, एजुकेशन allowance. वो बता देता हूँ मैं आपको। जो एम्प्लॉय होते हैं उसके जो बच्चे होते हैं उनके लिए होता है, है ना, शिक्षा भत्ता।
इसमें एग्जेम्प्ट कितना होता है वो मैं बता देता हूं, टैक्सेबल आप खुद निकाल देंगे। इसमें एग्जेम्प्ट होता है rupees hundred per month per children या चाइल्ड अप टू टू चिल्ड्रंस। देखो क्या लिखा है, इसमें एग्जेम्प्ट कितना होगा, सौ रुपए पर मंथ एक बच्चे पर, और ज्यादा से ज्यादा कितने बच्चों को मिलेगा, दो चिल्ड्रन को। इतना एग्जेम्प्ट है, सामने वाला कितना दे रहा है उसे हमें कोई पता नहीं। मान लेते हैं एक व्यक्ति है, उसको दो बच्चे हैं और दोनों बच्चों के लिए उसको टोटल मिला के जो एजुकेशन allowance है वो उसको मिल रहा है, आ, कुछ भी ले लेता हूँ, छः हज़ार रुपये पूरे साल का पर एनम का, सिक्स थाउजेंड उसको मिल गया एजुकेशन allowance, ठीक है, एजुकेशन allowance मिल गया। लेकिन इसमें से एग्जेम्प्ट कितना होगा, अब उसके तीन बच्चे हैं, चार बच्चे हैं, उससे मतलब नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा दो बच्चों तक एग्जेम्प्ट होगा। अगर एक बच्चा है तो एक की एग्जेम्पशन मिलेगी। मान लेते हैं इसके दो बच्चे हैं तो कितना एग्जेम्प्ट हो जाएगा, सौ रुपये एक महीने पर, एक महीने की, तो दो बच्चों के कितने हो जाएंगे पर मंथ, दो सौ रुपये, तो बारह महीने के कितने हो जाएंगे, चौबीस सौ, तो चौबीस सौ क्या हो जाएगा एग्जेम्प्ट, तो टैक्सेबल कितना हो जाएगा, तीन हज़ार टैक्स छः सौ। ऐसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका एजुकेशन allowance. इसके बाद में ये आप लिख सकते हैं, नोट कर सकते हैं। इसके बाद में जो आता है वो आता है हॉस्टल भत्ता, वो भी मैं बता देता हूँ क्या है, है ना, वो भी बच्चों को दिया जाता है। अगर आपके बच्चे जो है वो हॉस्टल में हैं और हॉस्टल में रह के पढ़ाई कर रहे हैं तो हॉस्टल के लिए अलग से allowance दे देता है कोई भी बॉस, तो उस केस में क्या होता है देखिए, हॉस्टल एक्सपेंडिचर allowance, बड़ी बड़ी के जो कंपनियां होती है ना उनमें इस तरह की चीज़ें बहुत सारे allowances दिए जाते हैं, हॉस्टल एक्सपेंडिचर allowance. अब आप बोलोगे सर ऐसी कंपनी हमको मिल जाए तो, आपको भी मिल जा, मिल सकती है, बिल्कुल मिल सकती है, किसी को भी मिल सकती है। बट उसके लिए क्या करना पड़ता है पता है, उसके लिए आपको नॉलेज लेना पड़ता है। शुरू में छोटी मोटी जॉब पे ही लगना पड़ता है और एक्सपीरियंस चाहिए होता है, अनुभव चाहिए होता है। धीरे धीरे आपकी प्रोग्रेस होती जाती है और आप बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज के अंदर जॉब करके ये सारे allowances फिर आपको मिलेंगे सैलरी के अलावा। इसमें से कुछ टैक्सेबल होंगे, कुछ एग्जेम्प्ट होंगे, कुछ partly taxable होंगे, लेकिन नॉलेज ज़रूरी है, ठीक है। चाहे आप BCom करो, bba करो, बीएससी करो, एमबीबीएस करो, कुछ भी कर लो, केवल डिग्री से कुछ नहीं होता है, नॉलेज बहुत इंपॉर्टेंट होती है। बहुत सारे इंजीनियर घर पे बैठे हैं, बहुत सारे इंजीनियर महीने के दस-दस लाख रुपए कमा रहे हैं, है ना। बहुत से सारे BCom एमकॉम किए हुए घर पे बैठे हैं या कुछ छोटा मोटा काम कर रहे हैं, बहुत सारे कुछ अपना धंधा खोल के करोड़ों रुपए की कंपनी बना दी है उन्होंने। तो वो डिपेंड करता है डिग्री का नहीं, लोग डिग्री के ऊपर देखते हैं। डिग्री का कभी भी ज़्यादा इंपॉर्टेंस हाँ होता है सिर्फ दिखाने के लिए। मेन वो एक नाना पाटेकर ने मेरे हिसाब से एक शो आया था जो आज तक टीवी पे चलता है ना, अदालत वाला, है ना, तो उसमें रजत शर्मा की अदालत, तो उसके अंदर नाना पाटेकर ने बोला, बोला था उसने, रजत शर्मा ने उसको, कि आप की इतनी अच्छी कोई बॉडी वॉडी भी नहीं है, इतना कोई चेहरा भी नहीं है और हीरो तो आप दिखते नहीं हो, तो फिर आप फिर भी इतने सक्सेसफुल कैसे हो गए? तो उसने बड़ा अच्छा जवाब दिया था। उसने बोला था, नाना पाटेकर ने जवाब दिया था कि आपका चेहरा, आपकी बॉडी, आपकी पर्सनैलिटी जो भी है, आप कितने सुंदर हो, वो केवल एक मिनट दिखता है, उसके बाद में वो देखते हैं लोग जो आप करते हो। और ये सही बात भी है, है ना। कोई कितना भी मान लेते हैं एक बॉडी बिल्डर आ जाए बड़ा सा, लेकिन उसके मुंह से जब वो बोलेगा तब पता चलेगा कि आगे उससे अपन को उसका सुनना है या उससे, आ, उसको देखना है या नहीं देखना है। तो वही है, डिग्री ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखती, वो तो ठीक है शुरू का इंट्रोडक्शन है, उसके बाद में वो इंपॉर्टेंट ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको क्या आता है और क्या आप कर सकते हैं। तो नॉलेज बहुत इंपॉर्टेंट है। हॉस्टल एक्सपेंडिचर allowance पे आ जाते हैं वापस, ठीक है। तो हॉस्टल एक्सपेंडिचर allowance के अंदर, इसके अंदर आता है आपका आ, जो एग्जेम्प्ट है वही बता देता हूं मैं आपको। इसमें एग्जेम्प्ट की लिमिट जो है वो है थ्री हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ, तीन सौ रुपये पर मंथ पर चाइल्ड, है ना, या पर चिल्ड्रन अप टू टू, दो बच्चों तक तीन सौ रुपये। तो साल भर का कितना हो जाएगा अगर टू चिल्ड्रन का देखे तो, है ना, तो तीन सौ मल्टीप्लाई कर दो दो सौ, छः सौ रुपये पर मंथ, और बारह महीने के देख लो आप फिर, ठीक है, ओके। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम चलते हैं और कौन से allowance है जो पार्टली टैक्सेबल होते हैं और पार्टली एग्जम्प्ट होते हैं। चलिए यहीं बता देता हूँ। इसके अंदर आता है एक ट्रांसपोर्ट allowance. एक्चुअल में ट्रांसपोर्ट allowance दो तरह के होते हैं। ट्रांसपोर्ट तो समझते हो ना, जो सामान को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का काम करते हैं, जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम में लगे हुए होते हैं। ट्रांसपोर्ट का मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाना नहीं, वो नहीं। यहाँ ट्रांसपोर्ट का मतलब अभी जो मैं बताऊंगा वो है आप ट्रांसपोर्ट सिस्टम के अंदर काम करते हैं, है ना, ट्रांसपोर्ट कंपनी में आप काम करते हैं। तो वहां पर क्या होता है, ट्रांसपोर्ट allowance कौन सा वाला, जब आप वर्किंग इन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, ऐसी कंपनी में काम कर रहे हैं जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम का ही काम करती है, तो वहाँ पर ट्रांसपोर्ट allowance दिया जाता है, तो उसमें एग्जम्पशन कितनी है वो मैं आपको बता देता हूँ, बाकी का टैक्सेबल हो जाएगा। तो एग्जम्पशन की लिमिट है, एग्जम्प्ट कितना होगा, एग्जम्प्ट होगा सेवेंटी परसेंट ऑफ allowance, जो allowance आपको मिल रहा है उसका सेवेंटी परसेंट। अच्छा, ये क्यों दिया जाता है कि आप ट्रांसपोर्ट सिस्टम में काम कर रहे हैं तो वहाँ पर बहुत सारे खर्चे होंगे, तो उन खर्चों को आप जो है पूरा करेंगे इस allowance से। और ten thousand per month, seventy percent of allowance और टेन थाउजेंड पर मंथ। अब दोनों में से जो क्या हो, कम हो, दोनों में से जो कम होगा, विच एवर इज लेस, वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका exempt, okay, whichever is lower, okay. तो ये हो गया आपका ट्रांसपोर्ट allowance. नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, आप ये लिख लेना। अब ये तो ट्रांसपोर्ट allowance था फिफ्थ नंबर, ऐसा allowance जो ट्रांसपोर्ट कंपनी या ट्रांसपोर्ट सिस्टम में काम करने से होता है। एक होता है ट्रांसपोर्ट allowance और, वो क्या है, इसको आप, ये क्या है, इसमें इधर लिखता हूं, देखो आप क्या कर रहे हैं, अपने घर से ऑफिस जो जा रहे हैं, तो इसमें क्या होता है आपको पता है, कई बार बड़ी बड़ी कंपनीज होती है ना, उनके एम्प्लॉयज़ को लेने के लिए कंपनी की गाड़ी आती है, या फिर जो अगर आपका पोजीशन प्रमोशन अच्छे पद पे हुआ हुआ है तो आपको पर्सनल व्हीकल दे दिया जाता है। तो वो एक तरह का क्या हो गया, ट्रांसपोर्ट allowance. आप ऑफ हाउस से ऑफिस और ऑफिस से वापस जो घर जाते हैं उसके लिए आपको allowance दिया जा रहा है, कंपनी आपको पैसा दे रही है। आप अपने हिसाब से आते हैं लेकिन कंपनी उसका आपको पैसा दे रही है। तो इसमें दो तरीके की चीज़ें हैं कि ट्रांसपोर्ट allowance क्यों दिया जा रहा है। वैसे ये पर्सनल एक्सपेंडिचर है, हाउस से घर आना और घर से ऑफिस आना, भैया ये तो कोई एग्जाम्प्ट होना नहीं चाहिए। तो इसमें आप कौन से एम्प्लॉई है, अगर आप हैंडीकैप्ड एम्प्लॉई हैं, है ना, या फिर ब्लाइंड एम्प्लॉई है, कोई प्रॉब्लम है, तो उस केस में तो ये आपको एग्जम्पशन इसकी मिलती है। बट अगर आप ऐसा कुछ भी नहीं है, आप एकदम स्वस्थ हैं, तो फिर आपको इसमें एग्जम्पशन नहीं मिलती है। तो इन केस ऑफ ब्लाइंड, अगर ब्लाइंड एम्प्लॉई हैं और ठीक है, या हैंडीकैप्ड हैं, तो इसमें एग्जम्पशन मिलती है आपको, एग्जम्प्ट यानी कि छूट मिलती है up to rupees three thousand two hundred per month. और ऐसा कुछ नहीं है, अदर है कोई, आप अदर एम्प्लॉई है, आपको ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप स्वस्थ है एकदम, तो छूट कितनी मिलेगी, नील, नील मट्टा सन्नाटा, यानी कि ज़ीरो, कोई छूट आपको नहीं मिलेगी। ओके, सो ये हो गया आपके ट्रांसपोर्ट allowance. तो ट्रांसपोर्ट allowance मैंने आपको दो बताए, लेकिन दोनों में कंफ्यूज मत होना, ठीक है। अब आगे के कुछ और है, उनको मैं फटाफट करवा देता हूं आपको।
ताकि आज हमारा ये allowances वाला टॉपिक जो है यहीं कंप्लीट हो जाए। इसके अंदर आता है एक allowance, allowance दिया जाता है, बड़ा अच्छा है ये, ये ट्राइबल और शेड्यूल एरिया allowance, ये होगा I think six number, tribal और शेड्यूल्ड एरिया allowance, ये सेवन्थ हो जाएगा ना, हाँ, ट्राइबल और शेड्यूल एरिया allowance. आप एक ऐसी जगह काम करते हैं जहां जैसे आप, इन्होंने बताया है, अगर आप मतलब एम्प्लॉय, आप अपने आप को एम्प्लॉय समझ लीजिए इस केस में, आप एम्प्लॉय है और आप जो जॉब कर रहे हैं जिस कंपनी में, उस कंपनी ने आपको पोस्टिंग जो दी है वो ट्राइबल या शेड्यूल एरिया में दे रखी है, जिनका डेवलपमेंट ज़्यादा नहीं हुआ है अभी तक, वो ज़्यादा विकसित नहीं है। इसके अंदर इन्होंने बताया है आपकी अगर पोस्टिंग हुई है यूपी के अंदर, एमपी के अंदर, टीडी, टीडी मतलब तमिल नाडु, तो टी एन कर लेते हैं, चलो तमिलनाडु में आपको दिया है, कर्नाटका या फिर वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल में, बिहार में, उड़ीसा, आसाम और त्रिपुरा। अगर इन राज्यों के अंदर, इन स्टेट के अंदर आपको पोस्टिंग दी गई है तो आपको एक अलग से allowance मिलता है जिसका नाम है ट्राइबल और शेड्यूल एरिया allowance. और इसमें जो एग्जम्पशन है वो है टू हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ, दो सौ रुपये पर मंथ तक तो दिया जा सकता है, उस पर टैक्स नहीं लगेगा, उससे ज़्यादा अगर मिलेगा तो फिर टैक्स लगेगा। नेक्स्ट आता है आपका point number eight, underground allowance. आप बहुत बड़ी बड़ी केजीएफ तो देखी होगी ना, तो आपको अंडरग्राउंड allowance समझ में आ जाएगा, है ना। उस केजीएफ के अंदर जो कोयले की खानें होती है जिसमें से खोद के वो सोना निकालते हैं, तो उसमें कितना मुश्किल होता है, कितनी परेशानी होती है, क्योंकि बहुत ज़मीन के बहुत नीचे गहराई में जाके, अंडरग्राउंड में जाके आपको काम करना होता है। तो उस मुश्किल परिस्थितियों में काम करने की वजह से सैलरी के अलावा कुछ और पैसा मिलता है। और वो अगर अंडरग्राउंड allowance जो है वो अगर आठ सौ रुपये तक मिलता है, एग्जम्पशन कितना है वो बता देता हूँ मैं आपको। गवर्नमेंट ने बोला है कि भाई वहाँ वास्तव में मुश्किल है काम करना, तो आठ सौ रुपये पर मंथ तक तो एग्जम्प्ट है, मतलब आठ सौ रुपये ही दे सकते हैं क्या, ऐसा कुछ आप समझ रहे हैं क्या? नहीं, ऐसा नहीं है, दे तो कितना भी सकते हैं, दो सौ दो, चार सौ दो, आठ सौ दो, हज़ार दो, दो हज़ार दो, पाँच हज़ार दो, दस हज़ार दो, एक लाख दे दो, कौन मना करता है। लेकिन छूट केवल कितनी मिलेगी, आठ सौ रुपये पर मंथ। मान लेते हैं हज़ार रुपये मिल गया तो आठ सौ रुपये छूट मिल गई, दो सौ रुपये टैक्सेबल हो जाएगा, बस इतना सा मामला है। टैक्सेबल का मतलब ये नहीं है कि दो सौ को पूरे के पूरे गवर्नमेंट को देने पड़ेंगे, उसके ऊपर टैक्स लगेगा। ओके, हाँ, बस ये है। नेक्स्ट, तो ये हो गया आपका अंडरग्राउंड allowance.
एक आता है फिर अपने फौजी भाइयों के लिए allowances आने लग जाएंगे। इसमें नाइन्थ नंबर है highly active field area allowance. ये आर्म फोर्स मेंबर्स के लिए है, जो आर्मी में काम करते हैं उनके लिए ये, ठीक है। मैं बता देता हूँ ये आपको, आर्म फोर्सेस के जो मेंबर्स हैं, है ना, उनके लिए है। और वो क्या करते हैं, कई बार हाईली एक्टिव फील्ड एरिया में काम करते हैं ना, जहाँ पर वॉर की प्रैक्टिस चल रही है, युद्धा युद्धाभ्यास चल रहा है, या तो किसी समुद्र में चल रहा है, जहाँ पर युद्ध का अभ्यास चल रहा है ना, तो वहाँ पर वो रहना और वहाँ काम करना मुश्किल होता है। ऐसे एरिया में अगर कोई सैनिक काम कर रहे हैं तो उनको गवर्नमेंट बोल रही है कि हम allowance देंगे, और जो भी allowance उनको मिलता है वो एग्जाम्प्ट होता है कितना, four thousand two hundred rupees per month, चार हज़ार दो सौ रुपये एग्जाम्प्ट होता है। तो अच्छे एग्जाम्पशन है उनके लिए, मेरे को लगता है पूरा ही एग्जाम्प्ट कर देना चाहिए उनके लिए, तो ठीक है, ओके। चलो ये नाइन्थ हो गए, चलिए टेंथ पॉइंट करते हैं। अब ज़्यादा नहीं है, थोड़े से और है, मुझे पता है थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा, लेकिन ये allowance आज हम कंप्लीट कर देंगे। फिर था tenth number, highly sorry island duty allowance. इसमें इसने बोला है अंडमान निकोबार, नाम तो सुना ही होगा, ठीक है, गए हो कभी? चलिए, तो अगर आप अंडमान या निकोबार या फिर लक्षद्वीप, ये द्वीप है ना छोटे छोटे, चारों तरफ इनके समुद्र होता है, अगर आप वहां काम कर रहे हैं, वहां आर्म फोर्स में हैं आप, फौजी भाई हैं, ठीक है, ये भी आर्म फोर्स के लिए टेंथ नंबर और टेंथ नंबर दोनों ही फौजी भाइयों के लिए है। तो अगर वहाँ पर आपकी ड्यूटी लगी हुई है तो वहाँ पर आपको जो भी आ, अगर allowance मिलता है इस नाम से, तो वो एग्जाम्प्ट कितना होगा वो बता देता हूँ, बाकी का टैक्सेबल होगा आप खुद कैलकुलेट कर सकते हैं। तो एग्जाम होगा three two five zero per month. अभी जितने भी एग्जाम्पशन मैंने बताए ना पर मंथ ही बताए हैं, ठीक है, ओके। आ, ठीक है, तो ये हो गए हमारे, ठीक, कंप्लीट हो गए। तो ये थे पूरे के पूरे टेंथ पॉइंट थे पार्टली टैक्सेबल और पार्टली exempt allowances के। तो इसी के साथ allowances खत्म हो गए हैं। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम परक्यूजिट स्टार्ट करेंगे, और इस तरीके से जो कॉन्सेप्चुअली कॉन्सेप्ट है हर चीज़ का, Income Tax का हो गया या BCom के अदर सब्जेक्ट्स हो गए, उनके लेक्चर्स तो इस चैनल पर हमेशा आते रहेंगे आपकी हेल्प के लिए, क्योंकि हम आपके साथ हैं। आप भी हमारे साथ रहिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें, उससे हमें मोटिवेशन मिलता है। बट अगर आप फुल कोर्स करना चाहते हैं, प्रैक्टिस करना चाहते हैं, पर्सनली पढ़ना चाहते हैं, तो फिर हमारी ऐप आपको डाउनलोड करनी होगी, उसमें आपको कोर्स बाय करना होगा, परचेज करना होगा। हाँ, आ, अभी उसमें थोड़े बहुत डिस्काउंट भी चल रहे हैं, वो आपको मिल जाएंगे। सो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and thank you.